यूपी टेट 2021 के लिए आवेदन करते समय मार्क्स के डिटेल पूछे जा रहे हैं, लेकिन ऐसे प्रशिक्षु जिनका बीएड या फिर डीएलएड में अभी तक फाइनल रिजल्ट की घोषणा नहीं हो पाई है तो वो अभ्यर्थी कैसे आवेदन करें। स्पेशली अगर मैं बात करूँ उत्तर प्रदेश में डीएलएड 2019 बैच की, तो अभी तक उनके रिजल्ट की घोषणा नहीं हो पाई है। फ्रेश पास प्रशिक्षुओं के अंतिम सेमेस्टर के रिजल्ट की घोषणा हो पाना आवेदन की अंतिम तिथि से पहले असंभव है, और अगर हो भी जाता है इन केस एक परसेंट अगर मान लिया जाए तो उस कंडीशन में प्रथम और तृतीय सेमेस्टर प्रमोट के रिजल्ट की घोषणा नहीं हुई होगी, तो आपके पास मार्क्स के डिटेल अवेलेबल ही नहीं होंगे। तो हर कंडीशन में आपको APPEARING में ही अप्लाई करना होगा। वहीं बात करें जिनकी बैक लगी थी उन्नीस बैच के प्रशिक्षुओं की, तो उनको अभी चतुर्थ सेमेस्टर की परीक्षा में शामिल होना बाकी है, तो वो सभी अभ्यर्थी भी APPEARING में ही अप्लाई करेंगे। इसके अलावा पहले के बैच के ऐसे प्रशिक्षु जिनकी बैक लगी हुई है तो वो भी पास नहीं माने जाते हैं जब तक आपका पूरा बैक पेपर क्लियर नहीं हो जाता है, क्योंकि जैसे ही आप पास सेलेक्ट करेंगे आपसे मार्क्स का डिटेल पूछा जाने लगेगा। तो आप सभी जिनकी बैक लगी है और अभी तक रिजल्ट की घोषणा नहीं हुई है तो आप सभी APPEARING में ही अप्लाई करेंगे। अगर स्पेशली मैं बात करूँ बीएड वाले प्रशिक्षुओं की, तो जिनके भी अभी फाइनल ईयर के रिजल्ट की घोषणा नहीं हुई है या फिर बैक लगी है, वो सभी भी APPEARING में ही अप्लाई करेंगे। चलिए मैं दिखाता हूँ कैसे APPEARING वाले कैंडिडेट को अप्लाई करना है। एक डिटेल वीडियो में मैंने आप सभी को बता रखा था कि फॉर्म भरने का पूरा प्रोसेस क्या है, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। उसके बाद उसमें मैंने पास को सेलेक्ट किया था, अब आपको APPEARING में सेलेक्ट करके दिखाता हूँ कि कैसे क्या कुछ प्रोसेस होता है। स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे क्वालिफिकेशन एंड एग्जाम डिटेल वाले कॉलम में, तो यहाँ पर पहला ऑप्शन आपको दिया गया है मिनिमम क्वालिफिकेशन। इसको जब आप सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर बीएड, डीएलएड, शिक्षा मित्र आप क्या हैं, आपके अनुसार आपको इसको फिल करना है। जैसे कि उदाहरण के तौर पर मैं मान लेता हूँ कि डीएलएड आपने किया हुआ है, तो यहाँ पर मैंने डीएलएड कर लिया, ठीक है। उसके बाद से वेबसाइट अपने आप रिफ्रेश हो जाएगा और नीचे जब आप जाएंगे तो उसके जस्ट नीचे एक ऑप्शन दिया गया है मिनिमम क्वालिफिकेशन स्टेटस। इस पर जब आप सेलेक्ट करेंगे तो दो पॉपअप जनरेट होगा, अपीयर्ड इन फाइनल ईयर और पास्ड। इन्हीं दोनों में से आपको सेलेक्ट करना है। जैसा कि मैंने बता दिया कि जिनके रिजल्ट की घोषणा नहीं हुई है अभी तक और साथ ही जिनकी बैक लगी हुई है उनको हर हाल में APPEARING इन फाइनल ईयर को ही सेलेक्ट करना होगा, और जो पास हो चुके हैं वो तो पास सेलेक्ट करेंगे ही करेंगे, ठीक है। देखिए अगर मैं एक उदाहरण देकर के बताता हूँ, अगर मैं पास को सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, तो वेबसाइट फिर से रिफ्रेश होगी और जब आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर high school, intermediate, graduation, post graduation और यहाँ पर डीएलएड आपका हाईलाइट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मैंने पास सेलेक्ट किया था और जैसे ही आप पास सेलेक्ट करेंगे तो आपसे मार्क्स, रोल नंबर और टोटल मार्क्स, कितना मार्क्स आपने ऑब्टेंड किया था, ये सभी फिल करने के लिए आपसे मांगा जाएगा। ये कब मांगा जा रहा है? जब आपने पास सेलेक्ट किया था। लेकिन अगर इसी पास के जगह पर मैं APPEARING को सेलेक्ट कर लेता हूँ, देखिए अपीयर्ड इन फाइनल ईयर, जब इसको सेलेक्ट करेंगे तो फिर से वेबसाइट रिफ्रेश होगी और अब आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन डिटेल था इसमें high school, intermediate, graduation, post graduation तो आएगा, लेकिन डीएलएड वाला ऑप्शन हाईलाइट नहीं होगा। मतलब कि अगर आप APPEARING में अप्लाई करते हैं तो आपसे आपके मार्क्स का डिटेल पूछा ही नहीं जाता है। तो इस कंडीशन में डीएलएड 2019 बैच के प्रशिक्षु हर हाल में APPEARING में ही अप्लाई करेंगे और पहले के बैच के प्रशिक्षु जिनकी बैक लगी है वो सभी APPEARING में ही अप्लाई करेंगे, क्योंकि आपके पास मार्क्स अवेलेबल नहीं है अभी।
अगर आप पास सेलेक्ट करते हैं तो आपसे मार्क्स पूछा जाएगा, लेकिन अगर आप APPEARING सेलेक्ट करते हैं तो उस कंडीशन में मार्क्स का डिटेल भरने के लिए आपसे नहीं मांगा जाएगा। यूपी टेट 2021 में आवेदन करने के लिए कौन-कौन से अभ्यर्थी पात्र हैं और अगर डीएलएड या फिर बीएड में अभ्यर्थियों की बैक लगी हुई है तो उस कंडीशन में उनका यूपी टेट मान्य होता है या नहीं, इन सबके रिगार्डिंग इस वीडियो में हम लोग डिटेल में बात करने वाले हैं, तो अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा इस वीडियो के साथ बिना किसी पार्ट को स्किप किए हुए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं Career Bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। सबसे पहले अगर अभी तक आपने यूपी टेट के लिए आवेदन नहीं किया है तो आवेदन करने का पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप एक डेडिकेटेड वीडियो में मैंने बता रखा है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अगर अभी तक आपने आवेदन नहीं किया तो उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, ताकि आपके द्वारा भी किसी भी फील्ड को भरते समय कोई भी गड़बड़ी ना हो। अब बात करते हैं कौन-कौन से अभ्यर्थी पात्र हैं। तो अगर आप बीएड हैं या फिर डीएलएड हैं तभी आप उत्तर प्रदेश में यूपी टेट के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर आप बीएड डीएलएड नहीं है तो उस कंडीशन, मतलब सिंपल अगर आप केवल ग्रेजुएशन है तो उस कंडीशन में आवेदन नहीं कर सकते हैं। बहुत से अभ्यर्थियों का कमेंट आता है कि केवल अगर हम बीए हैं बीएससी हैं तो क्या यूपी टेट के लिए आवेदन कर सकते हैं, तो नहीं, आपको कम से कम बीएड या फिर डीएलएड होना अनिवार्य है। अब आते हैं ऐसे प्रशिक्षु जिनकी पूरा अभी फाइनल ईयर या फिर फाइनल सेमेस्टर के रिजल्ट की घोषणा नहीं हुई है, तो क्या वो पात्र होते हैं? तो देखिए यहाँ पर अभी आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे यूपी टेट 2021 के लिए जो शासनादेश जारी किया गया था उसमें पात्रता के बारे में जानकारी दी गई है पेपर वन में। देखिए यहाँ पर लिखा गया है कि दो वर्षीय डीएलएड, जो कि पहले बीटीसी के नाम से जाना जाता था, कि अंतिम वर्ष में शामिल होने वाले अथवा उत्तीर्ण। अब अंतिम वर्ष में अगर आपके द्वितीय सेमेस्टर के रिजल्ट की घोषणा हो चुकी है तो हर हाल में आप अंतिम वर्ष में काउंट होते हैं। कहने का मतलब अभ्यर्थी डीएलएड के कंडीशन में चाहे थर्ड सेमेस्टर में हो चाहे फोर्थ सेमेस्टर में, वो अंतिम वर्ष ही काउंट होता है, क्योंकि दो वर्ष का कोर्स है तो पहला और दूसरा सेमेस्टर प्रथम वर्ष माना जाता है और तीसरा और चौथा सेमेस्टर जो है वो अंतिम वर्ष यानी द्वितीय वर्ष माना जाता है। तो यहाँ पर स्पष्ट शब्दों में लिखा गया है कि अंतिम वर्ष में शामिल अभ्यर्थी, तो डीएलएड 2019 बैच की बात की जाए तो उनके सेकेंड सेमेस्टर के रिजल्ट की घोषणा हो चुकी है, तो सभी अभ्यर्थी अब अंतिम वर्ष में ही काउंट हो रहे हैं, भले ही उनके अंतिम सेमेस्टर के रिजल्ट की घोषणा क्यों ना हुई ना हो। तो उस कंडीशन में डीएलएड 2019 बैच पूरी तरीके से पात्र है इस यूपी टेट 2021 में आवेदन करने के क्रम में। ये तो बात हो गई डीएलएड की। अगर बात करें बीएड की, तो बीएड के संदर्भ में भी आप देख पा रहे होंगे बीएड के अंतिम वर्ष में शामिल होने वाले अथवा उत्तीर्ण, तो जो अभ्यर्थी बीएड के द्वितीय वर्ष में APPEARING में है वो भी पूरी तरीके से पात्र होते हैं यूपी टेट के लिए आवेदन करने के संदर्भ में। बहुत से अभ्यर्थियों का ये भी प्रश्न था कि डीएलएड वाले अभ्यर्थी पेपर टू यानी उच्च प्राथमिक स्तर के टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट के लिए पात्र हैं या नहीं। तो स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे कक्षा छः से आठ यानी उच्च प्राथमिक की पात्रता के बारे में जानकारी दी गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय महाविद्यालय से स्नातक परीक्षा उत्तीर्ण तथा डीएलएड जो कि पहले बीटीसी के नाम से जाना जाता था अंतिम वर्ष में शामिल होने वाले अथवा उत्तीर्ण, तो सभी डीएलएड वाले अभ्यर्थी उत्तर प्रदेश में यूपी टेट 2021 में आवेदन करने के लिए पात्र होते हैं। लेकिन यहाँ पर मैं विशेष तौर पर टिप्पणी जरूर करना चाहूँगा कि ऐसे प्रशिक्षु जो कि इंटरमीडिएट के आधार पर दूसरे राज्यों में डीएलएड कर लेते हैं, उन अभ्यर्थियों को यूपी टेट 2021 के ना तो पेपर वन और ना ही पेपर टू में आवेदन करने के लिए पात्र माना गया है। क्योंकि ये पेपर टू के लिए आपने देखा कि यहाँ पर ग्रेजुएशन के बाद डीएलएड अगर आपने किया है तब आप पात्र होते हैं। और अगर पेपर वन की मैं बात करूँ तो यहाँ पर भी मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए यहाँ पर भी यूजीसी से मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय महाविद्यालय में स्नातक परीक्षा उत्तीर्ण अथवा ये डीएलएड दो वर्षीय कोर्स जो होता है इसके अंतिम वर्ष में आप शामिल होने चाहिए या फिर उत्तीर्ण होने चाहिए। तो अन्य राज्यों के अभ्यर्थी जो कि इंटरमीडिएट के आधार पर डीएलएड किए हुए हैं वो ना तो यूपी टेट के पेपर वन और ना ही पेपर टू के लिए पात्र माने गए हैं। यहाँ तक क्लियर। लेकिन अगर आपने ग्रेजुएशन के बाद दूसरे राज्य से डीएलएड किया हुआ है तो आप आवेदन करने के लिए पात्र होंगे। कहने का मतलब कि ग्रेजुएशन के बाद आप डीएलएड करने होने चाहिए और किसी भी राज्य के अभ्यर्थी हैं तो आप यूपी टेट में आवेदन कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने चार वर्ष का बीएलएड कोर्स किया है, यानी कि बैचलर इन एलिमेंट्री एजुकेशन, जो कि चार वर्ष का कोर्स होता है, और इंटरमीडिएट के बाद आपने एडमिशन लिया है, तो आप इंटरमीडिएट के बाद चार वर्षीय बीएलएड कोर्स के आधार पर पेपर वन और पेपर टू दोनों के लिए पात्र माने गए हैं। अभी तक आपने स्पष्ट रूप से समझ लिया कि एनी हाउ कैसे भी आप अंतिम वर्ष में अगर हैं तो आप यूपी टेट के लिए आवेदन करने के लिए पात्र माने गए हैं शासनादेश और यूपी टेट 2021 के नोटिफिकेशन के अनुसार। अब बात कर लेते हैं कि अगर बैक लगी है तो उस कंडीशन में आपका मान्य होता है या नहीं। देखिए इसके भी कई कंडीशंस होते हैं। पहले बात कर लेते हैं डीएलएड के संदर्भ में। देखिए अगर आपका सब्जेक्ट बैक होता है, ठीक है, सब्जेक्ट बैक के कंडीशन में एनसीटी की गाइडलाइन ये कहती है कि आप अगले सेमेस्टर में परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए पात्र होते हैं और उनका प्रशिक्षण लेने के लिए भी पात्र होते हैं। जैसे कि उत्तर प्रदेश की अगर बात की जाए तो अधिकतम दो सब्जेक्ट में आपकी बैक लगी हुई है तो वो सब्जेक्ट बैक माना जाता है और उस कंडीशन में आप अगले सेमेस्टर का प्रशिक्षण भी लेते हैं और अगले सेमेस्टर की परीक्षा में सम्मिलित भी होते हैं। तो आपका सब्जेक्ट बैक है अगर और सेकंड सेमेस्टर के रिजल्ट की घोषणा हो चुकी है आवेदन करने की अंतिम तिथि से पहले, तो भी आप अंतिम वर्ष में ही काउंट होंगे, क्योंकि तृतीय सेमेस्टर या फिर चतुर्थ सेमेस्टर में आप प्रशिक्षण ले रहे होंगे, ठीक है। तो भले ही बैक क्यों ना हो, सब्जेक्ट बैक की मैं केवल बात कर रहा हूँ जिनका अधिकतम दो सब्जेक्ट में बैक लगा था, तो वो भी आवेदन करने के लिए पूरी तरीके से पात्र होते हैं एनसीटी की गाइडलाइन के अनुसार। लेकिन जिनका सेमेस्टर बैक हुआ था, ध्यान दीजिएगा, जिनका सेमेस्टर बैक हुआ था उनको एनसीटी की गाइडलाइन के अनुसार उस पर्टिकुलर सेमेस्टर के सारे पेपर को क्लियर करना होता है, तभी आप अगले सेमेस्टर का प्रशिक्षण और उसकी परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए पात्र माने जाते हैं एनसीटी के नियम के अनुसार। तो जिनका से, सेकंड सेमेस्टर में सेमेस्टर बैक हुआ था वो अभ्यर्थी पात्र नहीं है यूपी टेट में आवेदन करने के संदर्भ में, क्योंकि नियमतः अभी आप फर्स्ट ईयर में ही काउंट हो रहे हैं और नोटिफिकेशन के अनुसार आप अंतिम वर्ष में रहते हुए आवेदन करने के लिए APPEARING में पात्र माने गए हैं। प्रथम सेमेस्टर या फिर द्वितीय सेमेस्टर में आपका सब्जेक्ट बैक था उस कंडीशन में आप पूरी तरीके से पात्र हैं। एनी हाउ आपके सेकंड सेमेस्टर के रिजल्ट की घोषणा हो जानी चाहिए आवेदन की अंतिम तिथि से पहले। और अगर आपका सेमेस्टर बैक था प्रथम सेमेस्टर में और उसे आपने क्लियर कर लिया और सेकेंड सेमेस्टर में आप पास हो चुके हैं, मतलब सेकेंड सेमेस्टर के रिजल्ट की घोषणा हो चुकी है, तो आप आवेदन करने के लिए पात्र होते हैं। लेकिन अगर आपका सेकेंड सेमेस्टर में सेमेस्टर बैक है और अभी तक रिजल्ट की घोषणा नहीं हुई है, तब तक आप पात्र नहीं होंगे जब तक रिजल्ट की घोषणा नहीं हो जाती है। उसके बाद ही जाकर के आप एलिजिबल होंगे यूपी टेट में आवेदन करने के संदर्भ में। ये तो बात हो गई प्रथम वर्ष के कंडीशंस के बारे में। अब अगर बात करें द्वितीय वर्ष यानी डीएलएड के तृतीय और चतुर्थ सेमेस्टर के बारे में, तो थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर से कोई भी लेना देना नहीं होता है, क्योंकि मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में ये मांगा गया है कि आप अंतिम वर्ष में होने चाहिए, कहने का मतलब प्रथम वर्ष से पास हो जाने चाहिए। तो इस कंडीशन में आपकी थर्ड सेमेस्टर या फिर फोर्थ सेमेस्टर में सेमेस्टर बैक ही क्यों ना लगी हो, फिर भी आप अंतिम वर्ष में ही माने जा रहे हैं। तो थर्ड या फिर फोर्थ सेमेस्टर के सेमेस्टर बैक हो या फिर सब्जेक्ट बैक हो, दोनों कंडीशन में आप यूपी टेट में आवेदन करने के लिए पात्र होते हैं। साथ ही बात करें अगर किसी अभ्यर्थी का डीएलएड के थर्ड सेमेस्टर या फिर फोर्थ सेमेस्टर में सेमेस्टर बैक लगा हुआ है और प्रथम या फिर द्वितीय सेमेस्टर में सब्जेक्ट बैक लगा हुआ है, तो उस कंडीशन में वो पात्र होंगे या नहीं? बिल्कुल पात्र होंगे, कि क्योंकि सब्जेक्ट बैक के कंडीशन में आप अगले सेमेस्टर में प्रमोट हो जाते हैं, भले ही अगले सेमेस्टर में जाकर के आपका सेमेस्टर बैक क्यों ना हो गया हो। एक उदाहरण से समझिए, मान लीजिए किसी अभ्यर्थी का सेकंड सेमेस्टर में एक या फिर दो सब्जेक्ट में बैक लगा था, तो वो सब्जेक्ट बैक हो गया। एनसीटीई की नियम ये कहती है कि आप अगले सेमेस्टर का प्रशिक्षण और परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए पात्र हैं, और अगले सेमेस्टर यानी थर्ड सेमेस्टर में जब हो गया तो थर्ड सेमेस्टर में उसका सेमेस्टर बैक हो गया। तो चूंकि वो थर्ड सेमेस्टर में फेल हुआ है, फिर भी वह नियमतः सेकेंड ईयर में ही काउंट हो रहा है और नोटिफिकेशन के अनुसार आप अंतिम वर्ष यानी सेकेंड ईयर में होने चाहिए। तो इस हिसाब से आप पूरी तरीके से पात्र हैं। अगर प्रथम या फिर द्वितीय सेमेस्टर में आपका सब्जेक्ट बैक था और थर्ड या फिर फोर्थ सेमेस्टर में सेमेस्टर बैक है, तो भी आप आवेदन करने के लिए पात्र होते हैं। और इसी क्रम में अगर बात करें बीएड के बैक प्रशिक्षुओं के बारे में, तो देखिए अगर आपकी प्रथम वर्ष में सब्जेक्ट बैक लगा है तो आप नियमतः एनसीटीई के नियम के अनुसार आप सेकेंड ईयर में प्रशिक्षण भी लेते हैं और उसकी परीक्षा में सम्मिलित भी होते हैं। तो सब्जेक्ट बैक के कंडीशन में आप पूरी तरीके से पात्र होते हैं यूपी टेट में आवेदन करने के क्रम में। लेकिन अगर आपका प्रथम वर्ष में ईयर बैक लगा हुआ है तो आप फर्स्ट ईयर में फेल माने जाएंगे और उस कंडीशन में फर्स्ट ईयर के सारे पेपर को आपको क्लियर करना होता है, तभी आप सेकंड ईयर में जाते हैं। तो अगर फर्स्ट ईयर में आपका सेमेस्टर बैक लगा हुआ, ईयर बैक लगा हुआ है, माफ़ कीजिएगा, बीएड की बात हो रही तो यहाँ पर ईयरली एग्जाम होते हैं, तो बीएड में अगर आप फर्स्ट ईयर में आपका ईयर बैक लगा हुआ है तो उस कंडीशन में आप यूपी टेट में आवेदन करने के लिए पात्र नहीं हैं। लेकिन अगर आपका फर्स्ट ईयर पास है और सब्जेक्ट बैक रह गया है या फिर फ्रेश पास है या फिर सब्जेक्ट बैक है फर्स्ट ईयर में और सेकंड ईयर में जाने के बाद से आपका सब्जेक्ट बैक लग गया है या फिर ईयर बैक लग गया है, तो उस कंडीशन में आप सेकंड ईयर में ही काउंट हो रहे हैं। तो उस कंडीशन में बीएड वाले अभ्यर्थी पूरी तरीके से पात्र होंगे यूपी टेट में आवेदन करने के क्रम में।
अब बहुत से अभ्यर्थियों का ये प्रश्न हो सकता है कि क्या बैक पेपर के साथ दिया गया यूपी टेट का सर्टिफिकेट मान्य होता है? तो जी बिल्कुल मान्य होता है, लेकिन आप इस सर्टिफिकेट का यूज़ तभी कर पाएंगे जब आप अपने बैक पेपर को क्लियर कर लेंगे। कहने का मतलब कि मान लीजिए कि अभी आपकी कोई बैक बच गई है और बैक के साथ आपने यूपी टेट का आवेदन किया, उसमें आप पास हो गए, तो आपका वो मान्य तो है, लेकिन मान लीजिए अचानक से शिक्षक भर्ती आ जाती है तो आपका प्रशिक्षण पूरा नहीं है। क्यों? क्योंकि आपने अभी तक पूरा बैक पेपर क्लियर नहीं किया है। तो प्रशिक्षण तो भले ही सत्र पूरा हो गया, लेकिन आपका प्रशिक्षण पूरा नहीं माना जाएगा, मतलब आप पास नहीं माने जाएंगे जब तक आप पूरा बैक पेपर क्लियर नहीं कर लेते हैं। और वो यूपी टेट जो कि आप बैक पेपर के साथ क्लियर किए थे वो भी तभी मान्य होता है शिक्षक भर्ती में जब आपका सभी बैक पेपर क्लियर हो जाता है। तो कहने का मतलब आप यूपी टेट में अपीयर तो हो सकते हैं, परीक्षा भी दे सकते हैं, पास भी हो सकते हैं, लेकिन वो मान्य तभी होगा जब आप सभी बैक पेपर को क्लियर कर लेंगे। यही बीएड में भी नियम है और यही डीएलएड में भी नियम होता है।